EZ2 Design में आपका स्वागत है आज हम सीखेंगे Whole Wizard क्या होता है और इसे कैसे यूज़ करते हैं तो चलिए शुरू करते हैं हम एक 3D Model बना लेते हैं जिसमें Whole Wizard यूज़ करेंगे हमें एक Plan Select करना होगा तो हम Top Plan Select करेंगे Sketch Rectangle Command की मदद से एक Center Rectangle Draw कर लेंगे इसका Dimension 100mm Enter by 100mm Enter इसे 3D में Convert करने के लिए इसमें Features लगाना होगा तो Features पर क्लिक करें Extruded Wash Base पर क्लिक करें और इसका Thickness 10mm अब हम इसमें Whole Wizard यूज़ करेंगे तो इसे Normal View कीजिए Features पर क्लिक करें यहां पर Whole Wizard दिया गया है इसमें क्लिक करें Whole Wizard में आपको Type और Position टाइप में Whole का Type सलेक्ट करना होता है और Position में आप कौन सी Position पे Whole चाहते हैं Whole Types में Many Tabs का Whole दिया गया है Counter Bore, Counter Sink और Simple Hole Straight Tap, Taper Tap, Legacy Hole Counter Bore Slot, Counter Sink Slot और Slot Standard में NC Inch, NC Metric, AS, BSI, DIN, GB, IS, ISO Many Tabs का Standard दिया गया है तो आप अपने Requirement के हिसाब से Select कीजिए हम यहां पर NC Metric सलेक्ट करेंगे और Type में Hex Bolt Select करेंगे Size में Bolt का Size दिया गया है M5, M6, M10 तो आप अपने Requirement के हिसाब से Select करेंगे हम यहां पर M10 सलेक्ट करेंगे Treatment में 3 टूल दिया गया है Close, Normal और Looze तो आप अपने Requirement के हिसाब से Select करेंगे हम यहां पर Normal सलेक्ट करेंगे और End Condition End Condition में Many Tabs का टूल दिया गया है Blind, Throw All, Up To Next, Up To Vertex, Up To Surface, Up Set From Surface हम Throw All रखेंगे और इसे उपर की टरफ ड्रैग कीजिए Whole Type में हम Counter Board सलेक्ट करेंगे और Positions पर क्लिक करें और 3D Sketch पर क्लिक करें जहां पर आप Counter Board चाहते हैं वहां पर क्लिक करें जैसे हम चारों कॉर्नर पर Counter Board चाहते हैं तो यहां पर क्लिक करें यहां पर क्लिक करें यहां पर क्लिक करें और यहां पर क्लिक करें अब हम इसमें Dimension देंगे तो Smart Dimension पर क्लिक करें 15 mm, Enter 15 mm, Enter 15 mm, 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 और OK कीजिए, तो यह देखिए, M10 साइज का काउंटर बोर्ड चारो कॉर्नर पे इंसर्ट हो गया, यह था Whole Wizard, बहुत असान है, अब प्रैक्टिस करते रहें, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद,